नमस्कार दोस्तों, आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं Indian Railway Article, भारतीय रेलवे की धाराएँ। तो सबसे पहले दोस्तों, इसमें अपन जो रेलवे की धाराएँ हैं, जिनके अंतर्गत अपन को क्या क्या सुविधाएँ मिलती है, रेलवे के क्या क्या अधिकार हैं, अपने क्या क्या अधिकार हैं, तो उनमें अपन जो मेन मेन धाराएँ हैं जो अपने काम में आती हैं जनरली, जो मोस्ट इम्पोर्टेंट धाराएँ हैं जो जनरली अपन को याद रहनी चाहिए, तो वो वो धाराएं अपन डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बात बता दूं, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe, share and video पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, ताकि आगे मिलने वाली जानकारियाँ आपको प्रॉपर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं भारतीय रेलवे की धाराएं। तो सबसे पहले अपन इसमें मोस्ट इम्पोर्टेंट धाराएं हैं, केवल वही डिस्कस करेंगे। रेलवे के अधिनियम 1989 जो कि 1 जुलाई 1990 को लागू हुआ था, जैसा जिसमें 16 अध्याय तथा 200 धाराएं हैं। अब टोटल 200 धाराएं हैं, तो उनमें अपन यहाँ पे जो मेन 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 important धाराएं वही केवल इसका यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिससे अपन को पता चलता रहे कि कौन कौन से आर्टिकल है जो यूजफुल आर्टिकल हैं, जो जनरली अपने यूज आते हैं। तो सबसे पहले है आर्टिकल नंबर 49। तो इसमें क्या होता है आर्टिकल नंबर 49 में कि जितने भी रेलवे स्टेशन हैं ऑल ओवर इंडिया में, सभी स्टेशनों पे एक निश्चित स्थान पे समय सारणी तथा किराया सूची, रेलवे की किराया सूची और समय सारणी उस उस प्लेटफॉर्म से निकलने वाली गाड़ियों की तो स्पेशली समय सारणी उस स्टेशन पे एक निश्चित जगह लगा हुआ होना चाहिए। यह आता है अपने आर्टिकल 49 के अंडर। अब है अगला आर्टिकल 50। इसके अंतर्गत क्या होता है कि यात्री द्वारा किराए का भुगतान करने पर टिकट जारी करने का प्रावधान है तथा टिकट पे कहाँ से कहाँ तक के श्रेणी, कौन सी क्लास का टिकट लिया है, किराए की राशि, ये सब लिखा हुआ लिखना ज़रूरी होता है। इसके अलावा सेकंड क्लास की टिकट तीन भाषाओं में तथा अपर क्लास की टिकट दो भाषाओं में लिखा जाता है। और नेक्स्ट है आर्टिकल 51। इसके इसके अंदर क्या होता है कि यात्री को यदि टिकट टिकट यह मानकर दिया जाता है कि यात्री को यात्री को जगह उपलब्ध करा दी जाएगी। यदि रेलवे जगह उपलब्ध कराने में असमर्थ है और यात्री को निम्न श्रेणी में यात्रा करने के लिए बाध्य होना पड़े तो किराए की डिफरेंस राशि लौटानी पड़ेगी। मतलब यदि आप टिकट ले लेते हैं और आपको सीट नहीं मिल पाती है, यदि आपने कंफर्म टिकट लिया है, सीट नहीं मिल पाती है, आपको नीचे की क्लास में आपको जाना पड़ता है, तो उसके जो डिफरेंस है वो आपको किराए का डिफरेंस रेलवे लौटाएगा। तथा अगला आर्टिकल है आर्टिकल 52।
इसमें क्या दिया जाता है कि इसमें टिकट यदि रद्द करवाना चाहता है तो रेलवे उसका कैंसिलेशन चार्ज काट कर धन की वापसी करेगा। मतलब जो उसका कैंसिलेशन चार्ज है वो काट के वापस रिटर्न कर देगा। आर्टिकल 53 इसमें क्या होता है कि इसमें जो यात्री जिस नाम से टिकट जारी किया जाता है वह नॉन ट्रांसफरेबल होता है। कुछ विशेष परिस्थितियों में केवल नाम चेंज किया जा सकता है। मतलब जिस नाम से आपको टिकट मिल गया है उसी नाम से आपको यात्रा करनी पड़ेगी। अब अगला है आर्टिकल 54 अगर अगर रेलवे कर्मचारी द्वारा टिकट या प्राधिकार पत्र दिखाने के लिए बोला जाए तो वह आपको दिखाना पड़ेगा। यदि आप नहीं दिखाते हैं तो फिर आप आप पे रेलवे नियमानुसार कार्रवाई कर सकती है। आर्टिकल 55 रेलवे से यात्रा करने के लिए यात्री के पास रेल का टिकट, प्राधिकार पत्र या रेलवे की अनुमति होना आवश्यक है। यदि उसके पास प्राधिकार पत्र ये कुछ भी नहीं है तो फिर उसको यात्रा करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। और अगला है आर्टिकल 56 इसमें क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति या यात्री जो छूत की बीमारी से ग्रसित है, छूत की बीमारी से ग्रसित है, वह प्राधिकृत रेल कर्मचारी के अनुमति के बिना यात्रा नहीं कर सकता। यदि वह छुआछूत की बीमारी से है तो उसको यात्रा करने के लिए परमिशन लेनी पड़ेगी। छूत की बीमारी का वर्णन अपन कोचिंग दर की सूची में जो अलग से रेफरेंस बुक है उनमें डिस्कस करते हैं कि कौन कौन सी छूत की बीमारियां हैं जिनमें अपन को परमिशन लेनी पड़ती है। आर्टिकल आर्टिकल 57 इस धारा के अंतर्गत प्रत्येक यात्री यात्री डिब्बे के बाहर व अंदर यात्री की वहन क्षमता लिखना आवश्यक है कि इसमें मैक्सिमम कितने आदमी बैठ सकते हैं या पैसेंजर बैठ सकते हैं। आर्टिकल 58 इसके अंतर्गत प्रावधान है कि प्रत्येक यात्री गाड़ी में महिलाओं के लिए अलग से डिब्बा होगा या कंपार्टमेंट या बर्थ होगी। मतलब महिलाओं के लिए रिजर्व कुछ सीटें या कुछ को या एक कोच या उसके लिए कुछ अलग से बर्थ लेडीज़ के लिए रिजर्व रहेगी। आर्टिकल 59 इसमें प्रत्येक यात्री को कंपार्टमेंट में अलार्म चेन उपलब्ध कराने का प्रावधान है कि हर डिब्बे में अलार्म चेन होना ज़रूरी है ताकि कोई भी इमरजेंसी केसेज हो तो उसमें वो चेन पुलिंग कर सके, लेकिन उसके लिए आपके पास वैलिड रीजन होना चाहिए, अदरवाइज आप पे चार्ज लग सकता है। आर्टिकल 67 इसमें क्या होता है, कोई भी व्यक्ति प्राधिकृत रेल कर्मचारी के अनुमति के बिना रेल परिसर में या गाड़ी में खतरनाक और बदबूदार सामान नहीं ले जा सकता।
और अगला है आर्टिकल 137। इसमें यह डिस्कस किया जाता है कि कोई भी व्यक्ति रेलवे को धोखा देने के उद्देश्य से बिना टिकट या बिना रेलवे की अनुमति के धोखा देने के उद्देश्य से यात्रा कर, करता हुआ पकड़ा जाता है तो इस धारा के अंतर्गत उसको छः महीने की सज़ा, हज़ार रुपये का जुर्माना या दोनों दोनों से उसको दंडित किया जा सकता है। तथा कम से कम पाँच सौ रुपये लिए जाएंगे और अतिरिक्त किराया व अतिरिक्त शुल्क भी लिया जाएगा। और अगर यात्री जुर्माने की राशि या दंड की राशि नहीं दे सकता तो उसको छः माह की सज़ा अतिरिक्त दी जाएगी, मतलब छः और छः बारह महीने की उसको सज़ा हो सकती है। फिर अगला आर्टिकल है आर्टिकल 138। इसमें क्या होता है कि इसमें यदि जो यात्री बिना टिकट के पकड़ा जाता है लेकिन उसका उद्देश्य रेलवे को धोखा नहीं देना है, मतलब टिकट लेना चाहता था लेकिन किसी रीजन से ले नहीं पाया, तो उसे अतिरिक्त किराया और अतिरिक्त चार्ज ही लिया जाएगा। और यह और यह प्रभार नहीं देता है तो यह यदि अतिरिक्त किराया और अतिरिक्त प्रभार नहीं देता है तो न्यायालय में न्यायाधीश के सामने प्रस्तुत किया जाएगा तथा न्यायाधीश ऐसे व्यक्ति को अतिरिक्त किराया अतिरिक्त प्रभार जमा कराने के लिए कहेगा और फिर भी नहीं देता है तो उसको एक माह की सज़ा देगा, जो कम से कम उसको दस दिन की सज़ा तो काटनी ही पड़ेगी। फिर अगला आर्टिकल है आर्टिकल 141। अगर कोई भी व्यक्ति बिना उचित कारण के चेन खींचता है, जो अपन ने देखा था, ये अपना आर्टिकल कौन सा था, आर्टिकल था जिसमें चेन खींचते हैं, चेन प्रोवाइड की जाएगी प्रत्येक यात्री डिब्बे में, तो उसमें यदि आपका वैलिड रीज़न है तो अपन चेन पुलिंग कर सकते हैं, और वैलिड रीज़न नहीं है तो फिर आर्टिकल 141 के अकॉर्डिंग आप पे चार्ज होगा। इसमें क्या क्या सज़ा होती है, एक वर्ष की सज़ा या हज़ार रुपये जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जा सकता है। अगला आर्टिकल है आर्टिकल 142। इसमें यात्रियों पे लागू होता है जो अन्य यात्रियों के टिकट पे यात्रा करते हुए पकड़ा जाता है और टिकट बेचते हुए पकड़ा जाता है तो उसे तीन माह की सज़ा या तीन सौ रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जाता है। जो जनरली रेलवे स्टेशनों पे टिकट बेचते हुए पकड़े जाते हैं या फिर कोई टिकट बुकिंग करवा ली और वो नहीं आ रहा तो उसकी जगह दूसरा यात्रा करता हुआ पकड़ा जाता है तो उस पर वन आर्टिकल 142 लगाया जाता है। आर्टिकल 143 में क्या होता है कि इसमें ऐसे व्यक्तियों पे लागू होता है जो अनारक्षित रूप से, अनाधिकृत रूप से टिकटों के क्रय विक्रय का कारोबार करते हैं, जो दलाल होते हैं, उन पे 143 लगती है। ऐसे व्यक्तियों को तीन माह तीन वर्ष या दस हज़ार रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जाएगा और टिकट भी उससे जब्त किए किए जाते हैं। मीन्स जो रेलवे स्टेशनों पे दलाल वगैरह होते हैं उन पे आर्टिकल 143 के अकॉर्डिंग उन पे उनको सज़ा दिलवाई जा सकती है। आर्टिकल 144, अगर कोई व्यक्ति रेल परिसर में भीख मांगते हुए या बिना लाइसेंस के सामान बेचते हुए पकड़ा जाता है तो एक वर्ष की कैद अथवा दो हज़ार रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से उसको दंडित किया जाता है। मतलब रेल परिसर में बिना अनुमति के या बिना लाइसेंस के सामान नहीं बेच सकते और भिखारी भिखारी वगैरह है वो भीख नहीं मांग सकते। आर्टिकल 145, यह उन व्यक्तियों पर लागू होता है जो नशे की हालत में यात्री डिब्बों में प्रवेश करता है, वह यात्रियों को दी हुई सुविधाओं में बाधा उत्पन्न करता है। ऐसे व्यक्तियों को छः महीने की सज़ा और पाँच सौ रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जाएगा। मतलब जो रेल रेलवे परिसर में और डिब्बों में जो शराब पी के या नशा करते हुए चलते हैं और तथा लोगों को परेशान करते हैं, उनमें आर्टिकल 145 लगता है। आर्टि आर्टिकल 146, इसमें क्या होता है कि एस ये उन यात्रियों पे लागू होता है जो रेल कर्मचारी के कर्तव्य पालन में बाधा उत्पन्न करते हैं। जैसे कोई टीसी है, टिकट काट रहा है, उसको बार बार परेशान कर रहा है, तो उसके लिए आपको छः छः माह की सज़ा, हज़ार रुपये अथवा दोनों से दंडित किया जाता है। इसलिए ध्यान रहे कि रेलवे कर्मचारी को कभी भी फालतू में परेशान ना किया जाए। आर्टिकल 147, इसमें क्या होता है कि अगर कोई व्यक्ति अनाधिकृत रूप से रेल परिसर में प्रवेश करके रेल संपत्ति को नुकसान पहुंचाता है, रेलवे की चीज़ों को तोड़फोड़ करता है और उनका दुरुपयोग करता है, तो उसको छः महीने की सज़ा तथा हज़ार रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जाएगा। इसलिए कभी भी रेलवे संपत्ति को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। यदि आप रेलवे संपत्ति को नुकसान पहुंचाते हैं, वहां से चोरी करके लेके जाते हैं, तो आर्टिकल 147 के अंडर आप पे कार्रवाई की जा सकती है। आर्टिकल वन वन फिफ्टी फाइव, अगर कोई व्यक्ति यात्री गाड़ी में दूसरों के द्वारा आरक्षित सीटों सीटों को घेर लेता है, वह अन्य यात्रियों को प्रवेश करने से मना कर देता है और ऐसा यात्री समझाने पर भी नहीं मानता, तो ऐसे व्यक्ति पे पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया जाता है। जो दूसरे की सीटों पे बैठ जाते हैं और फिर बोलते हैं हम नहीं उठेंगे, उन पे आर्टिकल 155 के अकॉर्डिंग कार्रवाई करके उस पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लग सकता है। आर्टिकल 156, यह ऐसे यात्रियों पर लागू होता है जो मना करने पर भी गाड़ी की छत पे, पायदान पे या इंजन या ऐसे स्थान पर बैठ के यात्रा करते हैं जो यात्रियों के लिए उचित नहीं है। मतलब गाड़ी के गेट पे, छत पे बैठने पे आप पे आर्टिकल 156 के थ्रू आप पे कार्रवाई की जाती है। तथा इसमें इसमें दंड क्या होता है? इसमें तीन माह का कैद या पाँच सौ रुपये का जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जा सकता है। आर्टिकल 157 इसमें क्या यह आर्टिकल उन व्यक्तियों पर लागू होता है जो जानबूझकर टिकट पर लिखे विवरणों को मिटाता है। जब टीटी आते हैं तो डेट को मिटाना चाहते हैं या बदलना चाहते हैं तो उस पर तीन माह की सज़ा और पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया जाता है। आर्टिकल 162 अगर कोई पुरुष यात्री जानबूझकर महिलाओं के आरक्षित स्थान स्थान पर प्रवेश करता है, वह मना करने पर भी नहीं मानता तो उस पर आर्टिकल 162 के अंतर्गत कार्यवाही की जाएगी तथा उस पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना से दंडित किया जाएगा और उसका टिकट भी जब्त कर लिया जाएगा तथा उसको वहाँ से हटा दिया जाएगा। इसलिए ध्यान रहे कि महिलाओं के डिब्बों में यात्रा ना करें। आर्टिकल 164 यह ऐसे यात्रियों पर लागू होता है जो आर्टिकल 67 का उल्लंघन करते हुए खतरनाक माल या सामान बिना अनुमति के ले जाते हुए पकड़ा जाता है तो उसे तीन वर्ष की सज़ा और हज़ार रुपये का जुर्माना अथवा दोनों, ये दोनों। और यदि रेलवे संपत्ति को नुकसान हुआ है तो उसकी पूर्ति भी उसी से की जाएगी। जैसे खतरनाक सामान ले जा रहा है और कुछ रास्ते में हो गया, जल गया सीट वगैरह या कुछ भी नुकसान हो गया तो उससे तीन वर्ष की सज़ा, हज़ार रुपये का जुर्माना प्लस जो जितना नुकसान हुआ वो उसी के उसी से पूर्ति की जाएगी। आर्टिकल 165 अगर कोई यात्रा, यात्री आर्टिकल 67 का उल्लंघन करते हुए बिना अनुमति के, उसमें आर्ट 164 था खतरनाक सामान के लिए और 165 है बदबूदार सामान ले जाता है, जिससे ट्रेन के डिब्बे सड़ने लग लग जाते हैं, तो उस पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना से दंडित किया जाएगा। और रेलवे संपत्ति को यदि उससे नुकसान हो गया तो उसकी क्षतिपूर्ति भी उसी से करवाई जाएगी। आर्टिकल 166 अगर कोई यात्री पब्लिक नोटिस को मिटाते हुए पकड़ा जाता है, जैसे रेलवे स्टेशन पे लिखा हुआ टाइम टेबल, किराया, उनको मिटाता हुआ पकड़ा जाता है तो उसको एक माह की सज़ा और पाँच सौ रुपये जुर्माना अथवा दोनों से दंडित किया जा सकता है। आर्टिकल 167 अगर कोई व्यक्ति या यात्री रेल परिसर या गाड़ी में धूम्रपान करता हुआ पकड़ा जाता है तो उस पर दो सौ रुपये का जुर्माना किया जाता है। ये दो सौ रुपये का जुर्माना पहले था, अभी चेंज करके मिनिमम 200 है, लेकिन 500 रुपये तक का जुर्माना लगाया जाता है। जो स्टेशनों पे थूकते हैं या धूम्रपान करके स्टेशनों पे गंदगी फैलाते हैं, उन पे ये आर्टिकल 167 के लिए ये चार्ज किया जाता है।
आर्टिकल 172, अगर कोई रेल कर्मचारी नशे की हालत में ड्यूटी पे आता है तो पाँच सौ रुपये का जुर्माने से दंडित किया जाएगा और ऐसी स्थिति में किसी यात्री को की जान को खतरे पड़ती है तो एक वर्ष की सज़ा सज़ा से तथा जुर्माने से तथा दोनों से दंडित किया जाएगा। मतलब आर्टिकल 172 के अकॉर्डिंग कोई भी रेलवे यात्री नशे की हालत में स्टेशन पे नहीं आ सकता। और अंतिम अपन डिस्कस कर रहे हैं आर्टिकल 198। ये होता है कोई अगर कोई भी यात्री रेल परिसर में या गाड़ी में गंदगी फैलाते हुए पकड़ा जाता है तो पाँच सौ रुपये का जुर्माना से उसको दंडित दंडित किया जाता है। जो अपन प्लेटफॉर्म पे जो थूकते हैं, धूम्रपान करके गंदगी फैला दें, उन पे आर्टिकल 198 की रिसिप्ट बनती है और उस पर पाँच सौ रुपये तक का जुर्माना उससे वसूला जाता है। Thank you दोस्तों। यदि मेरा चैनल और पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना।